वीत में सुना हम इनसान अंधेरे में है काई का अंधेरा आज तो दुनिया समझती है कि हम बहुत रोषनी में है इतनी रोषनी में है चान तक जा सकते है सुरिय सितारों में भूम सकते है आज मनिश क्या नहीं कर सका है तो ये सबी बातों को मनिश समझते हैं बहुत रोषनी आ गई है और हमारी दुनिया तो बहुत अभी रोषनी की और चली जा रही है पर अंधेरे में है अगर ऐसी बातें नहीं है कि रहे गीतों को तो गवर्मेंट को बंद करा देना चाहिए अगर अंधेरा का है रोषनी में है बहुत पर तो नहीं है अंधेरा है किस बात का जिस चीज के लिए इतनी-इतनी खोजनाओं में जा कर करके आज जान सितारों तक का जाने का आप मनश अपने में हिमत लगाई है, तो जो चीज चाहिए लाइफ में, वो नहीं पा रहे है, तो जो चीज चाहिए, जिसके बनाने के लिए, जिस प्रापती के लिए, इतने इतनी सभी खोजना है, इतना इतना सा बहां समझते हैं, मनश को कोई प्रापती रहे, सुख और श िुकी नही गैरिए लाइफ का मतलब जो लाइफ का शुख और शान्ती हैं उसमेन तो मनश उचा नहीं गया है नो है लाइफ के शुक शान्ती की स्टेज, और ये दुख शान्ती की और वह उच़र जा रही है इसे सिद्ध होता है कि जो मनश को चीज चाहिए इसमें नीचे होते जाएं उसकी अंधिकार है बाकी तो बले हैं, क्यों नहीं और ताकत में मनश प्यार नहीं अभी देखो घर बैठे उदर बात करते हैं इदर देखते भी हैं टेल्वियन, रेडियो फलारा फलारा ये सबी चीजें भले कितनी भी मनश के ये सबी सुख के ये सबी बातों से मनश और तो फिर भी वो जो लाइफ का सुख और शान्ती कहें वो तो चीज नहीं रही है उसकी अंधिकार इसलिए कहते हैं आज इंसान सब अंधिरे में किस अंधिरे में इस चीज के अंधिरे में उसकी अभी रोशनी उसकी अभी चीज का पता नहीं लगता है कि वो चीज हमारे लाइफ में जिसमें हम सदा सुखी रहे वो कैसे प्रापत रहे बहले आज देखो रोगों के लिए कितने इलाज, कितनी सभी बातें भी कितनी आगे बढ़ती, लेकिन फिर रोग भी तो साथ साथ बढ़ते जा रहे हैं, तो हमारे लिए दुख शान्ती भी बढ़ता ही जा रहा है, तो इसे शिद होता है कि वो जो चीज, जिस जीज का लिए हमको लाइफ में ये सुख की, वो हमें नहीं मिल पा रहा है, इसलिए कहते हैं, उसके हम अंधेरे में अभी तुँआ, इसको बुलाते हैं कि तुँआ उस चीज की रोशनी दे, कि हमारे लाइफ में ये जो अंधिकार, अंधिकार कहो या तुख शान्ती कहो, तो सुख शान्ती की अंधिकार कि हमको प्रेक्टिकली सुख शान्ती कैसे मिले, उन चीज की जो हमारे में अंधिकार हैं, वो आकके हमारी दूर कर, तो देखो उसके लिए उसके लिए तो परमात्मा को पुकारते हैं, उसके लिए कोई इंसान को नहीं पुकारते हैं, या इंसान हा, या इंसान इंसान को उस चीज के लिए है, खुछ देने का नहीं है, तभी तो कहते हैं हम सब इनसान, उसमें सब आ गए, जो हां, कहथू संत मात्मा जो रख बैठे हैं, और जिनों कोई समझते हैं, वो भी हमको पार करेंगे, तो इनसानों में तो सब आ गए, तो सब ही का गए कि हम सब जो इनसान है यहां, सब उस चीज के अंधिकार में है, प्रैक्टीकली जो सुख शानती की चीज है, लाइफ के लिए, वो हमें नहीं मिल पा रही है, अभी तूँ आ, इसलिए परमात्मा को प्रिकारते हैं, और गाते भी हैं कि अंधे की लाठी कूँ है, गाते ने उसको कहते हैं आखे नहीं है देखने के लिए, इस पदार्तों को और सबी बातों को देखने के लिए यह आखे बले हैं, लेकिन वो नेत्र नहीं है, जिसको ज्ञाननेत्र का जाता है, अंग्रेजी में भी का जाता है, थर्ड आयाउफ विज्दम, तो वो हमको किस विज्दम का अथवा नहीं है उसका इसी knowledge का कि हमारे life में पूरन सुख और शान्ती कैसे आवे उसका हमें ज्ञान नहीं है तो वो ज्ञान नेत्र तो अभी ज्ञान नेत्र को यहां नेत्र निकल नहीं आएगा यह जो चित्रकारों ने चित्रों में बैरता करके तीसरा नेत्र यहां दिखलाया है कहीं देखताओं के उपर तो कहीं समझते हैं शैद तीन आख वाले कभी मनुष थे तीन आख वाले कभी मनुष होते नहीं है ये सभी जो चित्रों में भी अलंकार है, इनी का भी आर्ट समझना है, कभी तीन आखे मनिश को होती नहीं, भले देखता हो, कोई भी हो, मनिशी देखता है, और मनिशी ही असुर है, वो है मनिश की qualification, बाकि ऐसे नहीं, उसे कोई मनिश के सरीर की बनावट जो है, वो बदल दे संक्ति है, तो उसको का जएगा असुर्थ, और असुर्थ, क्वालिफिकेशन में जब बदल गुन संपहन, सोलाकला संपुरम weapons निरिकारी है, तो वो क्वालिफिकेशन की बात है, सभी देख आखे हैं, पाकि शरीर की बनावट में इने लेकिन उसके क्वालिफिकेशन में फरक्स जरूर परता है, जिसको पवत्र, अपवसर कहो, या, गोना के संपन कहो, या, कहो किया, विष्टाचार, शिष्टाचार, ये सभी जो, अखेदो आच्रन के उपर हैं, ये सभी तीजें भी समझने की हैं, बाकि कभी मन इसको चार बुजाएं, या तीन आखे, या ये स तो नर-णारी जबी पवत्र है तो फिरा वो दिखलाते हैं निए चत्रबुच का double crown kingdom का symbol तो ऐसी राजाई थी और उस राजाई में सभी नर-णारी सुखी थे तो जबी पवत्र थे तो संसार ऐसा था ऐसा संसार में सब सुखी थे तो वो दिखलाएवाई चत्रबुच के रूप में थे और जो रावन का दिखलाते हैं दस्टीश उसका भी आर्थ है यह मतलब नहीं है कि दस्टीश के कभी आदमी होते हैं नहीं आदमी का नहीं है यह यह भी एक symbol समझो विकारों का जब यह पांच विकार इस तरी के और पांच विकार पुर्श के तो मिला करके कि दस्टीश रख लिये हैं तो नर नारी जब अपवत्र है तो संसार ऐसा दुखी है और जब नर नारी पवत्र है तो संसार सुखी है तो वो पवत्र का सिंबल है चत्रबुच और अपवत्रता का यह रावन. तो यह सीजियें समझ ने की हैं कि यए अलब और मैं और जिनले निशान है किस बात का है इनों का अर्थ है. बागि ऐसे नहीं कि मनश कोई तरचीत वाले या तीन आंख्य वाले या चार बुजय वाले या तीन सिर वाले ऐसे जो चित्र दिखलाते हैं मनश की कोई बनावट में फरक नहीं करता है हाँ इतना जरूर है जब ही मनुष पवत्र है तो आ नेचरल खेल दी है और उसका बनावट पीचर नेचरल ब्यूटी आदी यह सभी इसका फरको सकता है बागी ऐसे नहीं है कि उसमें कोई तीन आखे यहां कोई तीन स्र यहां को चैसी बनावट का नहीं तो यह भी सभी हैं कि तूँ आखके दे तो ज्ञान का नेत्र दे अठाथ वो समझ दे नौलेज दे के अभी हम कहते सदा सुख शानती प्रापत करे हम सब इंसान अभी यहां खोजते-खोजते खत गए हैं इतना खोजनाव में गए हैं इतना और ही दुख है शानती देखो खोजते तो सु प्रापता चीजे नहीं तो यही शान अगर अच्छी तरह ऐसे उपयोग में काम में अच्छी तरीके से लगाया जा तो बहुत इस चीजों से सुख का मिल सकता है और तो बुद्धी है नहीं अभी है तो उस बुद्धी से कामी उल्टा हो रहा है इसको ही का जाता है तो बुद्धी से कामी उसे वो निकलता है कि दुन्या का नाश कैसे हो को अभी है विनाश काले विप्रीत बुद्धी विप्रीत किसे यानि परमात्मा से विप्रीत यानि प्रीत नहीं तो अभी प्रीत नहीं ऐसी बुद्धी हो गई है तो प्रीत नहीं है तो प्र क्या जो भी हमें शांखों से देखते हैं, ये माया है, ये शरीर भी माया है, ये संसार भी माया है, ये धन संपती भी माया है, पर तु माया इसको नहीं कहेंगे, धन संपती तो देवताओं को भुषी, शरीर तो देवताओं का भी था, और संसार में तो देवताओं भी थे, फिर क विकारों के पास माया नहीं थी, धन संपती तो देताओं को भी थी, पर तु माया नहीं थी, माया काई जाता है विकारों को, और माया ही दुख देती है, ताकि धन संपती कोई दुख देने की चीज नहीं है, संपती तो सुख का साधन है न, परंतु उस संपती को भी इंप्य अत्वार शरीर को भी इंप्यूर, अपवत्र किसने बनाया है, पांच विकारों ने, माया ने, तो माया के कारण, विकारों के कारण, हर चीज जो है न, वो अभी दुख का कारण हो गई है, तो अभी धन से भी दुख, सरीर से भी दुख, हर चीज से भी दुख प्रापत हो र तो फिर तुम को इसी शरीर सेहिं और तुम को संपती सेहिं और संसार में सदाव सुख मिलेंगा जैसे देशाओं का था संतार में भी थे और चरीर भी था संपती भी सब था लेकिन हेल्टी, हेवर हेपी तो यह रहु की थे ना तो यह के बाग साइल ताखित शुक्त तब युनों के पास था जब उन्हों के पास माया नहीं थी नहीं था, पांच विकारों, नहीं था तो इसको नाश करने का है यह सबी चीजिएं बैठ करकर करके बाव समझाते हैं कि इस माया को नाश करो तो माया माना ऐसे नहीं शरीर से निकल जाने का है या संफार से यम dużo अएым आवें ऐसे से कहीं समसी यह संसा माया है इसलिए कई शाक्त्रों में भी लगा रखा है कि यह जगत मिठ्ष्या है और तो जगत मिठ्ष्या नहीं जगत तो अनादी है इसको कौन कहेंगा मिठ्ष्या जगत तो है परतु हां इसको मिठ्ष्या बनाया गया है विकारों के कारण मनुश्दु की हुए है बाकि ऐसे नहीं है कि जगत जो है वो है ही नहीं जगत तो अनाधी है तो ये सबी चीज़ें तो हमको कोई जगत से या संसार से निकल जाने की बात नहीं है लेकिन संसार को पवत्र बनाने की बात पवत्र भी संसार था यही तो देवताओं का जो है निशान, यह पवत्र संसार के मनश थे न, देवता है कोई और चीछ वह रही है, यह देवताओं की दुनिया कोई उपर थोड़े ही है, यही दुनिया हम मनश ही देवता थे, और हम मनशों का संसार, स्वर्ग को, हेविन को, यही संसार था, जिसम तो एवि मया को शामना को जीतना कि जितना को मया का जती है शामना कारण को अभी दुख देते हैं तर धन भी data को करते हैं अर गार्य कवाने के स्थारा इसे भी जगता है नहीं तो हमारा सरीर में बियां कभी रोग नहीं था, कभी अकाले मिर्ट्यू नहीं होता था, क्यों नहीं होता था, क्यों, कि निर्विकार के बलते बना हुआ था, अभी विकारों के उसे बना हुआ है, इसलिए उसमें से दुख मिलेंगा, तो हर चीज अभी विकारों के वारनी अब इसे सब दुख है। अब इसको निकालो। वी एभी कैसे निकले। तहिर हमारा संसार चुकी बने। इसके लिए उसको बुलाते हूं। क्रिए हम इंसान वाटों को सब और खोच के पूच के सुख शायनती को दूनते दूनते, जितना डूंगते जाती हैं, उतना होरी उसे दुख्य हमारी तो अभी है लिए नीचे की स्टेज जाने में न, इसलिए उस पुद्धि से काम इल्टे चलते हैं तो इसलिए बाप कहते हैं अभी देखो तेडी उसी सत्य बात को अभी पाद ही सकती है उसके बुद्धी में आएगा ने कि तेडी तो गुद्धी अभी तमो परदान हो चुकी है ना इसलिए अभी मैं जब आता हूं तब ही आका करके फिर तुन को राइट बात समझाता हूं और वो ज्यान का नेत्र मैं देता हूं ज्यान का नेत्र माना ही समझ वो समझ तो बुद्धी में धारन करेंगे वाकि ही यह तो कुस नहीं बनेगा नहीं बुद्धी में धारन तो अभी देखो यह समझ मिल रही है अभी अपने को यह क्या मिला है ज्यान नेत्र तो अभी है अभी शूद्र थे, शूद्र मना विकाडी, अभी विकाडी से पौतरता के उपर अपना पाउं रखा है, तो अभी मानो हो गए ब्रह्मन, अभी पौतरता को अपनाया है, अभी हो गए ब्रह्मन, तो अभी देखो ब्रह्मनों को पिछरी आख है, और देखता है तो फिर प्र अभी जो ज्ञान मिल रहा है उसे हम क्या बनेगे देशा मानुश से देशा बनेगे तो हम को देशाओं को तीसाने तरोना चाहिए या अभी जो हम ज्ञान ले रहे हैं हमारे को हम मनिश हो गए ना हम अभी हम ब्रह्मन कहलाएंगे मनिश पहले शूद्र थे अभी हम शूद्र से ब्रह्मन हुए हैं यानि हम पर्मात्मा की मुखवनसावली जो पर्मात्मा ब्रमातन द्वारा बैठकर करके यह मुख से नौलेज दे रहा है उस नौलेज से हम पैदा हुए हैं तो उसको का जाता है मुखवनसावली तो अभी आदमी निकले थे, पर तो नहीं, मुख्ष से, हम अभी देखो, मुख्ष द्वारा जो नौलेज मिल रहा है, उससे ये पुरिफाइब बन रहे हैं, तो अभी हमारा ये नया जनम हो गया, अभी हुआ है ने आपका नया जनम, तो अभी क्या, शूद्र से, अभी ब्रह्मान हो गया, हमारा परमातमा द्वारा ये मुख्व अनुसावली, जो नौलेज सुनाया, उससे अंप्यूरिफाइब बने है, फिर जाकर करके देवता बनेंगे, तो अभी तीसरा नेत्र किसको होना चाहिए, ब्रह्मनों को, अभी, क्योंके ज्ञान अभी की बात है, पीछे त इनका आठ है, शंक माना ये ज्ञान का शंक, जो सुन रहे हो ना, शंक हैसा ने बजाए, ये ज्ञान का, तो इसको शंक भी कह सकते हैं, और भक्ती मारी में उने ये चीजे रख दी हैं, और गदा वह भी है, ये पांच विपारों के उपर हमने एकदम लगाई है, उसको कैसे हम पहले पहले सो देवता हैं थे, कैसे फिर नीची आए, अभी नीची आ करके, अभी फिर बाप आया हो जाओ शानी ये सारा चकर, जो हमने अभी अपना चकर पूरा किया है, वो ये श्वा दर्शन चकर, यानि श्वा को अभी दर्शन अथा साख्याकार हुआ है, जो फिर दर्शन चकर फिरता है वुदी में, हाँ चलता रहता है, खरात हो नहीं है, नौ चलता रहता है, यानि श्वा माना चल्ग, अब अभी अभी सारा नाौलेज हुआ है, कि ये हमारा चकर हम तो देता थे, अभी देखो किया हो गए है, अभी फिर देता बनती है, तो यह है सारा चक्कर, golden, silver, copper and iron age, इसमें हमारे यह अनेक जन्मों का चकर चला, अभी चकर पूरा होता के, फिर सोदेव का, समझा, तो यह है स्वदर्शन चकर, इसी को जितना जितना याद रखेंगे हम सो थे, अभी फिर नीचे आए, अभी फिर उजा जाना है, तो जितना यह सवद्दी को फराते लहेंगे, तो हा उसे समारे विकार पूरिजा उखाडब्ल को आए, वो गुमाते थे, तो फिर थे करते थे पर तो दुश्मन कौन यह विकार तो इतना यह स्वद्दर्शन यानि सेल्फ को उसी स्टेज में रखेंगे कि आई एम हां असल में पवत्र सोल की सेल्फ वर हुए हैं अभी फिर हमको अपने पवत्र सेज कर जाना है तो आत्मावी पवत्र शरीवी पवत्र स्रम देव का थे तो जितना यह चीज बुद्धी में गुंती रहेंगी यानि स्वद्दर्शन चकत तो इतना आप तुमारे विकार जो है वो नाश होते जाएंगी तो अर्थ शचल यह है तो उन्हों ने बैर्शा करके वो एक उसको अस्त्र शचल के रूप में ले जाए हैं वो गयते गुमाते थे हैं कोई दुश्मन के पास बेचे से उसका गला कार्टी आता था ऐसे ऐसे आशास्त्रों में किसे गयshun जो कि अच्विकारों के उपर और वो क्दम खुलया यह थी का कंल खूल होते हैं वो पानी होते भी सफ्रिष नहीं लगता है लिजा जाता है कि जैसे और ouveं गरषत में रहते कंल कूझ समान यानि ऊसमें कोई जशिस्ट में नहीं और उसमें अपने को पर नगते तो यह है अपना आदर्श, कि हमारे लाइफ का आदर्श क्या था और कैसे हमारी प्रिविर्टी का आदर्श उचाथा यह सभी इनका है, लेकिन वह भी सब, बागी देवताओं को यह संग जकर गदा, यह लेका कोई गुंते थे, यानों के हाथ में थे, यह सभी चित्रकारों बैठ करके वो कैसे दिखलावे, इनों के ज्यान था, यह अनों की माया के उपर जीत थी, यह सब कैसे दिखलावे, तो चित्रों में बैठ करके वो निशान रखी, बाके ऐसे नहीं है, कि ऐसे कोई देखता है, चार बुजाएं वाले थे और वो लेका के गुंगते फिरते इसी कोई बात नहीं थी, तो यह सबी चीजें सम्धने की हैं, कि नहीं देखता है भी मन इस्थे दो बाहे वाले, इसलिए अपना करेक्टी सित्र भी बनाएं दो बाहें दी हैं, देखो नहीं तो श्री नाराण श्री लक्षमी को बहत मंदरों में वो देते हैं, चार कैसा खोटू निकाला है, उसो दोनों, एक लंबी आगे रहे, तोटी पीछे रहे, इधार आ, देखो यह चत्र भुझ, यह देखा, तो बुझाएं लक्षमी की, अचीत रहें से, यह दो बुझा लक्षमी की, वो दो बुझाना रहें, कि इसको चंग चकर गदा पदम पीछे रहें, पीछे हो जाएंगी, और पिर आ, आ, लक्षमी चत्र भुझ, और अड़ा नारायन चत्र भुझ है, यह दो आइका पोटू निकला है, उस भाभुझ का, वास्म में है, कि लक्षमी चत्र भुझ, नारायन चत्र भुझ, जित्रकारों ने फोटू साखिएं अ यह चाहर बुजाएंगे कोई मनश हैं यह कंबाइंद लक्ष्मी नार्यन का फोटू निकला हुआ तो यह सबी चीजें सम्झने की हैं किस दोट तो ऐसे कंबाइंद वावत्र नारी कैसे बने किस धारनां से को धारनाएं के बैसा कि इ Alemkaard छित्रों में दिख्लाएं के शंत ड़ानं किया औह यह सबने था ज़्यद धारन किया दैने शंक चांकर घदा है नख मतलब यह सुनाया नाले आ पर तो बजाना भी है ऐसे हर एको करना है, तो हर एको संग चक्रक्दा, गदम धारी बनना है. तो बनना आभी है, ब्रह्मानों को, अब इसे बनेगे, फृतो देशा बनेगे, जो करेंगे, तो तो पाएंगे. तो यह सबी चीज़ें समझने के किसका प्रेक्टिकल कित दापार्थ क्या है. अच्छा अभी ताइम हुआ है आप लोगों को पता नहीं का का हम तो बैठे हैं हमारे को अरज नहीं है लेकिन जाने वारे तो आप कहा होंगे तो इसलिए आप लोगों को ताइम पर सोटें आच्छा दो मिंट साइलें